Hello friends, welcome back to my channel. ये इस ड्रामे की हिंदी एक्सप्लेनेशन का पार्ट टू है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जू के डैड उससे जैंग के बारे में पूछते हैं, क्या तुम मुझसे प्यार करती हो? जू बोलती है, मुझे नहीं पता। डैड चाहते थे जू जैंग को पटा ले ताकि डैड जैंग की कंपनी यानी गू ग्रुप के साथ मिलकर बिजनेस कर सके। डैड बोलते, ऐसे कैसे, वो पूरी रात तुम्हारे साथ था, तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी उसे उठानी होगी। आंटी बोलती हाँ बिल्कुल, क्योंकि ये सब डैड के दिमाग में मोम ने ही डाला था कि वो जू को यूज कर सकते हैं। आंटी बोलती अभी मैं सबको बताती हूँ जैंग किस टाइप का लड़का है। जू बोलती है इसकी कोई जरूरत नहीं है क्योंकि हम दोनों डेट कर रहे हैं। डैड तो खुश हो जाते हैं, मुझे पता था तुम तो कमाल की निकली, चलो जैंग से मिलने जाते हैं। तभी जैंग वहीं आ जाता है, इसकी कोई जरूरत नहीं है क्योंकि आपके घर में शूटिंग होने वाली है एड की। जैंग ने ये बहाना बनाया था ताकि आंटी और डैड बाहर चले जाए। जू आंटी के रूम को देखने लगती है जहाँ एक डायरी थी। जू बोलती है डैड और आंटी ने मिलकर मेरी मोम की प्रॉपर्टी ले ली है। इवन कि इन दोनों का रिलेशन भी बहुत पहले से ही चल रहा था। इन दोनों में से एक ने ही मेरी मोम को मारा है। जैंग बोलते जब हम पहली बार मिले थे तब पॉइजन भी उसने ही दिया होगा। तुम मेरे साथ क्यों नहीं हो जाती, मतलब शादी कर लो। अगर तुम मेरी वाइफ बन जाओगी तो कोई भी तुम्हें हर्ट नहीं कर पाएगा। इवन तुम्हें मिसेस जैंग की पावर मिल जाएगी। अगर शादी के दौरान तुम्हें मुझसे प्यार नहीं हुआ तो डिवोर्स में अपनी हाफ प्रॉपर्टी दे दूंगा, तुम इंस्टेंट रिच बन जाओगी। जू सोचती है वो तो पहले से ही रिच है। तभी जैंग को उसके असिस्टेंट का कॉल आता है, आप पर जिसने अटैक किया था वो वीडियो मिली है पर उसका फेस नहीं दिख रहा। तो जैंग से बोलती है मैं शादी करने के लिए तैयार हूँ पर कुछ रूल्स भी हैं। जब तक हम शादी में हैं तब तक तुम किसी भी लड़की से नहीं मिलोगे, इवन डेट भी नहीं करोगे। मैं भी ऐसा ही करूँगी, किसी मैन से नहीं मिलूंगी। जैंग बोलता है ठीक है, बोलो शादी कब करनी है? जू बोलती है जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी करनी है। जैंग बोलता है चलो अभी कर लेते हैं। जू बोलती है अभी क्यों? जैंग बोलता है तुमने ही तो बोला जल्दी करनी है। जू और जैंग दोनों अपनी शादी रजिस्टर करा लेते हैं। जू बोलती है मुझे भूख लगी है। जैंग बोलता है कहीं लंच करने चलते हैं, मैं अपनी वाइफ को भूखी थोड़ी देख सकता हूँ। जू अपना पर्स भूल गई थी, जैंग उसका पर्स लेने चला जाता है। जू तभी जिन की फ्रेंड से टकरा जाती है। वो बोलती है तुमने शादी कर ली, जरूर किसी बुढ़े से ही की होगी। तभी जैंग आता है, मुझसे की है, तुम मेरी वाइफ से दूर रहो, लास्ट वार्निंग दे रहा हूँ। जैंग बोलता है तुम गांव में नहीं रही हो ना? जू बोलती है मेरी मोम के जाने के बाद उनकी बेस्ट फ्रेंड मुझे लंदन ले गई थी, इसीलिए सभी को लगा मैं गांव में हूँ, इसलिए मेरा नाम भी गांव लिखवा दिया। जैंग जू को बताता है तुम्हारी आंटी जिसे पैसे देती है वो यहाँ आ गया है, आंटी उससे मिलने जरूर जाएगी। तभी डैड का कॉल आता है, आंटी को बुखार है। जू बोलती है मुझे पता लगाना होगा ये फीवर रियल में है या नहीं।
जू घर आके अपनी शादी के बारे में बताती है। डैड तो खुश हो जाते हैं। आज रात जैंग यहीं पर रुकेगा। जू सोचती है नहीं, हम एक बेड पर नहीं सोएंगे। लेकिन जैंग बोलता है हाँ क्यों नहीं, ये भी तो मेरा ही घर है ना। जू बोलती है अब इस आंटी और डैड का क्या करना है, मेरी मोम को इन दोनों ने ही मारा है, पर सच्चाई सामने कैसे आएगी। जैंग बोलता है इन दोनों को आमने सामने लाकर यहीं लड़ाई करवा के। जू बोलती है पर ये होगा कैसे। जैंग बोलता है तुम्हारे डैड को पैसों से प्यार है, तो क्यों ना मैं तुम्हारी कंपनी में घोटाला करवा दूं और ब्लेम आंटी पर डाल देंगे, वैसे भी वो कंपनी के फंड्स अपने लवर को देती है ना। जू बोलती है तुम तो बड़े दिमाग वाले हो। जैंग बोलता है तुम्हें कुछ भी चाहिए मुझे बता देना, क्योंकि तुम मेरी वाइफ हो। जैंग टाई निकालने लगता है। जू बोलती है ये क्या कर रहे हो। जैंग बोलता है तुम जैसा सोच रही हो वैसा कुछ नहीं होने वाला। जू बोलती है नीचे सो जाओ। जैंग बोलता है ठीक है, अब आपकी बात तो माननी पड़ेगी मेरी जान। जू बोलती है तुम बिजनेस तो अच्छा करते हो क्योंकि तुम रिच हो। जैंग बोलता है हाँ क्योंकि मैं यही करना चाहता था। जैंग को नींद नहीं आ रही थी। जू बोलती है क्या कर रहे हो, सोने दो ना मुझे। जैंग बोलता है मैं तुम्हारे पास आ जाऊं। जू बोलती है हाँ पर दूर रहना। जू मॉर्निंग में देखती है जैंग ने गिफ्ट रखा था, उसमें रिंग थी। तभी जैंग का कॉल आता है। जू बोलती है मुझे ये पसंद आई। जैंग उस क्रिमिनल को पकड़ना चाहता था पर उसे पकड़ नहीं पा रहा था। तभी जू आती है और बोलती है मैं हेल्प कर देती हूँ। शिन पूछता है तुम यहाँ क्यों आई हो। जू बोलती है तुम्हारी हेल्प करने आई हूँ। जू जल्दी से उस क्रिमिनल को ढूंढने लग जाती है, लेकिन वो बंदा मैसेज करता है तुम मुझे पकड़ नहीं पाओगी। जू बोलती है मैं देख लूंगी, डोंट वरी। जू घर जा रही थी तभी शिन बोलता है मैं छोड़ दूंगा। जू बोलती है नहीं मैं चली जाऊंगी। जैंग अपने दोस्त से पूछता लड़कियों को इम्प्रेस कैसे करते हैं। फ्रेंड बोलता है तुम प्रेसिडेंट हो, तुम्हें ये भी नहीं पता, वैसे जू इतनी जल्दी पटने वाली नहीं है। जैंग बोलता है वो तुम्हारी भाभी है। दोस्त बोलता है इतनी जल्दी प्यार भी हो गया क्या। जैंग बोलता है शादी भी हो गई है। फ्रेंड तो देखता ही रह जाता है। जैंग जू को बोलता है अब तुम्हारे डैड को पता चल जाना चाहिए पैसों का क्या हो रहा है। डैड आंटी को क्लिप दिखा के पूछते ये क्या है। आंटी बोलती है ये मेरे फ्रेंड का हस्बैंड है। डैड बोलते तो ये क्या है। आंटी बोलती है तुम मुझ पर शक कर रहे हो, मैंने तुम्हारे लिए कितना कुछ किया है। जू बोलती है अब मेरी बारी है। एक्चुअली मैं आंटी अपने लवर के साथ बाहर गई थी। जू अपने डैड को बोलती है अब हमारी शादी होने वाली है तो आप मुझे कुछ तो दोगे ना। डैड बोलते क्या चाहिए तुम्हें। जू बोलती है घर चाहिए, वो लोकेशन बहुत अच्छा है पर मुझे कुछ समझ भी नहीं आ रहा क्योंकि मैं गांव की लड़की हूँ ना। डैड बोलते चलो मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ। जू उन्हें लेकर आती है जहाँ आंटी थी। जू बोलती है ये आवाज आंटी जैसी लग रही है ना। आंटी अपने लवर के साथ बातें कर रही थी, इतने पैसे हमारे लिए काफी नहीं होंगे, उस बुड्ढे को और भी लूटना होगा। लवर बोलता है तुम कितनी अच्छी हो और चालाक भी, ऐसा लगता है तुम उस बुड्ढे को लूट ही लोगी। और उसकी वो बेटी जू सच में गांव की है, मुझे नहीं लगता, उसका भी कुछ करना होगा। डैड ये सब सुन रहे थे और रूम में आते हैं। ये सब क्या चल रहा है, तुम मेरे पीछे इससे मिल रही हो, हिम्मत कैसे हुई ये करने की। डैड आंटी को मारने लगते हैं।
लवर बोलता है तुम मुझे मारो तो पता चले। डैड बोलते हैं तुम इन सबसे दूर रहो। डैड आंटी को घर लाते हैं और थप्पड़ मारते हैं। आंटी बोलती है आप मुझे नहीं मार सकते। डैड बोलते मैं सोच ही रहा था कंपनी में कुछ गड़बड़ चल रही है, पैसे गायब हो रहे हैं, मुझे नहीं लगा था ये सब तुम कर रही हो, मुझे वो पैसे वापस चाहिए वरना मैं तुम्हारी रिपोर्ट पुलिस में करूंगा। आंटी बोलती है ऐसे कैसे, भूलो मत तुमने क्या किया है, मेरी बहन को मारा, मुझे फंसा लिया ताकि हमारी फैमिली की प्रॉपर्टी तुम्हें मिल जाए, और जो पैसे मैंने लिए हैं ना वो मेरे ही हैं, तुम्हारे नहीं हैं। अगर मुझे कुछ हुआ तो मैं तुम्हें भी नहीं छोड़ूंगी। डैड आंटी को रोकने लगते हैं कहीं जू को सब पता न चल जाए। डैड बोलते हैं ऐसा कुछ नहीं है। आंटी बोलती है मैंने बोला था ना ये जू कोई सीधी सादी लड़की नहीं है, बहुत ही चालाक है। डैड बोलते हैं इसे अब नहीं छोड़ सकते। आंटी और डैड जू को कहीं पर ले जा रहे थे। तभी जैंग आता है, कौन मेरी वाइफ को हर्ट करना चाहता है। डैड बोलते हैं हम तो बात कर रहे थे। जू बोलती है सब रिकॉर्ड कर लिया है ना। जैंग बोलते हैं हाँ बिल्कुल सब रिकॉर्ड कर लिया है, अब इन दोनों को पुलिस स्टेशन ले जाओ। आंटी मना कर रही थी मुझे नहीं जाना, और जू को बोलती है मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, तुम्हें बर्बाद कर दूंगी। आंटी बोलती है तेरा हस्बैंड है तो तुम कुछ भी करोगी। जू बोलती है हाँ क्योंकि वो रिच है, मुझसे प्यार भी करता है, तुम जेल से बाहर नहीं निकलने वाली, पर मैं तो अपनी फैमिली भी बसा चुकी होंगी, तुम क्या ही बिगाड़ लोगी। जू अपसेट थी। जैंग ये देखता है पर उसे जू को कैसे कंफर्ट करना है ये नहीं पता था। जैंग अपने फ्रेंड को कॉल करता है, वो सैड है, मैं क्या करूं। फ्रेंड बोलता है तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता। जैंग जू के लिए कॉफी लेके आता है। जू बोलती है ये मेरी फेवरेट है। जैंग बोलता है अब तुम ठीक हो ना, अपसेट ना हो। जू बोलती है मैं अपसेट नहीं हूँ क्योंकि यही मैं चाहती थी, पर इतने एविडेंस काफी नहीं होंगे, हमें कुछ करना होगा। जैंग बोलता है मैं देख लूंगा, तुम टेंशन ना लो। जैंग ऑफिस में आता है, तभी उसे कॉल आता है, तुम अपने प्यार को जिंदा देखना चाहते हो तो आ जाओ, वरना ये तो मरने वाली है। जू काम कर रही थी, तभी आंटी का लवर आता है और बोलता है तुम्हारी फैमिली की प्रॉपर्टी के पेपर्स कहाँ हैं, वरना तुम्हें मार दूंगा। जू बोलती है मुझे नहीं पता। लवर ढूंढने लगता है पर उसे कुछ नहीं मिलता। वो जू को बोलता है तुम तो सुंदर लग रही हो, क्यों ना मैं तुम्हें अपनी वुमन बना लूं। अभी कोई आता है और उसे मारता है। जू बोलती है तुमको जैंग ने भेजा है ना? वो बोलता है नहीं। तभी जैंग की कंपनी का राइवल आता है। जैंग जल्दी आ जाएगा। वो जू से बोलता है ये घर अच्छा है पर आज तुम मरने वाली हो। जू बोलती है तुम जैंग को क्यों मारना चाहते हो? वो बोलता है या पॉइजन वाला गैस फैला दो। जू बेहोश हो जाती है। जैंग उसे बचा लेता है। रास्ते में वो एम्प्लॉय मिलता है। जैंग उसे भी मारता है। जू सो रही थी। जैंग बोलता है तुम ठीक हो ना?
जू बोलती है क्या तुम मुझे लाइक करते हो? जैंग बोलता है नहीं, प्यार करता हूँ, इवन प्रॉपर मैरिज भी करना चाहता हूँ। जू बोलती है अच्छा तो कर लेते हैं, पर आंटी का लवर कहाँ है, उसका क्या हुआ? आंटी का लवर बॉडी गार्ड को बोलता है मुझे जाने दो, मैं तुम्हें पैसे दूंगा। तभी जैंग आता है, तुमने मेरी वाइफ को हर्ट किया है। वो बोलता है मुझे नहीं पता था, प्लीज माफ कर दो। जू और जैंग रूम में आते हैं। जू बोलती है मुझे कपड़े बदलने हैं, चलो निकलो। जैंग बोलता है क्यों भाई, मैं कोई बाहर वाला थोड़ी हूँ, तुम्हारा हस्बैंड हूँ। जू बोलती है अच्छा, और ये दोनों रोमांटिक टाइम स्पेंड करते हैं और बाद में दोनों शादी कर लेते हैं। यहीं पर इस ब्यूटीफुल सी लव स्टोरी का दी एंड हो जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारंगे बाय बाय।